पुलिस ने Bollywood के कई अभिनेताओं को ड्रग्स के सेवन के आरोप में पकड़ा है। पहले Shahrukh Khan के बेटे Aryan Khan को ड्रग्स मामले में गिरफ्तार किया गया था और उससे पूछताछ की गई थी। अब ऐसा ही कुछ हुआ है। तेरह जून को अभिनेता, हास्य अभिनेता और खलनायक Shakti Kapoor के बेटे Siddhant Kapoor को ड्रग्स लेने के आरोप में गिरफ्तार किया गया है। गिरफ्तारी एक party में की गई थी। police report के अनुसार पुलिस को गुप्त सूचना मिली थी कि Park Hotel Bengaluru में party में Siddhant Kapoor को डीजे ने इनवाइट किया था। मुखबिर ने कहा कि वहां ड्रग्स का सेवन किया जा रहा है और पुलिस ने छापेमारी की। छापेमारी के बाद उन्होंने करीब 35 मेहमानों के सैंपल मेडिकल जांच के लिए भेजे। पांच मेहमानों के सैंपल में ड्रग्स पाए गए और Siddhant Kapoor उनमें से एक थे। पांचों को कोर्ट ले जाया गया है। हालांकि यह स्पष्ट नहीं हो सका है कि उन्होंने होटल में ड्रग्स लिया था या बाहर ड्रग्स लेकर party में आए थे। इसी तरह Shakti Kapoor की बेटी श्रद्धा कपूर भी कुछ इसी तरह के मामले में शामिल थी। एनसीबी ने 2020 में सुशांत सिंह राजपूत की मौत और कथित ड्रग्स रैकेट में उनसे पूछताछ की थी। बाप भी कम नहीं है। अभिनेता, हास्य अभिनेता और खलनायक 2005 में एक घोटाले में शामिल थे। उन पर किए गए एक स्टिंग ऑपरेशन में एक महिला ने उनसे फिल्मों में काम देने के लिए कहा। उस समय उन्होंने कहा था कि अगर उसे अवसर चाहिए तो उसे उनके साथ सोना होगा। उन्होंने कहा कि इससे उनके Bollywood करियर को मदद मिलेगी।
फिर उन्होंने तीन अभिनेत्रियों का नाम लिया जो फिल्मों में उनके साथ यौन संबंध के कारण आई थी और उसे चौथी होने के लिए कहा। पूरी बातचीत को रिकॉर्ड किया गया और समाचार चैनल पर प्रसारित किया गया। Shakti Kapoor के घिनौने बयानों के बाद उनका बेटा ड्रग्स मामले में पकड़ा गया है और बेटी की जांच एनसीबी ने की थी। ऐसा लगता है कि परिवार कई घिनौने कामों में शामिल है। एक अभिनेता और सहायक निर्देशक Siddhant ने 20 से अधिक फिल्मों में काम किया है। Siddhant Kapoor ने शूटआउट एट वडाला, हसीना पारकर, जज्बा आदि फिल्मों में अभिनय किया है। इस अभिनेता सहायक निर्देशक को अब गिरफ्तार कर लिया गया है।